नीटू आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Market Yaatra में। दोस्तों इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि कल यानी कि शुक्रवार को 26 अगस्त को Nifty बैंकनिफ़्टी किस साइड मोमेंटम कर सकते हैं, कौन से लेवल पर आप प्रॉफिटेबल ट्रेड ले सकते हो, टारगेट इंटरेस्ट स्टॉप लॉस सब कुछ हम डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों वीडियो को अंत तक देखना, जो लेवल हम यहाँ पे मार्क कर रहे हैं एनालिसिस करने में उन्हीं लेवल्स को आप अपने चार्ट में मार्क कर सकते हो ताकि आपको कल ट्रेडिंग करने में आसानी हो और आप कल एक प्रॉफिटेबल ट्रेड ले सको। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। बैंकनिफ़्टी का मैंने चार्ट ओपन किया है, ट्रेडिंग व्यू की एप्लीकेशन है और 15 मिनट का टाइम फ्रेम है जो कि इंट्राडे इंट्राडे के लिए बेस्ट होता है। लास्ट टाइम दोस्तों हमने डिस्कस किया था कि मार्केट ने यहाँ पर बहुत सारा बहुत देर तक टाइम स्पेंड किया है और बहुत सारे जो कॉल राइटर उनका स्टॉप लॉस इसके ऊपर रहने वाला है, यानी कि इसके ऊपर जैसे ही मार्केट निकलेगी आपको एक बहुत बड़ा मोमेंटम देखने को मिल सकता है और वो मोमेंटम उनतालीस हज़ार पाँच सौ तक का, क्योंकि ये जो ये एरिया है ये भी एक सेलिंग प्राइस, लास्ट टाइम यहीं से सेलिंग हैपनिंग हुई थी, तो यहाँ तक हमारे टारगेट थे उनतालीस हज़ार पाँच सौ तक के और एग्जैक्ट मार्केट ने बैंकनिफ़्टी ने उनतालीस हज़ार चार सौ इकहत्तर का आज का हाई लगाया और फिर दस बीस पॉइंट नीचे से ही मार्केट में सेलिंग प्रेशर आ गया। और जो ये सेलिंग प्रेशर आया दोस्तों, इसका मैंने आपको टेलीग्राम पे अपडेट दिया था कि आज मार्केट ऊपर के लेवल पर जाएगी तो ज़बरदस्त एक प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है, मार्केट एकदम से डाउन साइड आ सकती है। आप टेलीग्राम पे जाके पढ़ सकते हो, नहीं तो मैं भी आपको दिखा दूंगा। उसके बोलने का रीजन दोस्तों मैंने आपको बताया था क्योंकि यहाँ पर एक भयंकर सेलिंग एरिया है। अब देखिए दोस्तों जो सीखने की बात वो क्या है, जो ये सेलिंग का जो एरिया है ना, ये वाला, ये वाला क्या है, अब टेस्ट हो चुका है। क्या बोले तो अब इसको ये टेस्ट हो चुका है, तो अब जब भी अब मार्केट इसके ऊपर निकलेगी तो एक बड़ा मोमेंटम आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि ये जो लेवल है ये टेस्ट हो चुका है। एक बार श्योर शॉट दोस्तों ये चीज़ें काम करती हैं, यही आपको मैं बताने की कोशिश कर रहा था। कभी भी आपको टेस्टिंग सपोर्ट या रेसिस्टेंस में ज़्यादा क्वांटिटी के साथ ट्रेड नहीं करनी चाहिए, क्योंकि टेस्टेड जो होता है वो कमज़ोर हो जाता है और नेक्स्ट टाइम जब उसको टच करते हैं तो मार्केट उसको तोड़ देती है। तो इस लेवल के भरोसे दोस्तों अब ये मत बैठना कि अगर यहाँ पे मार्केट आई तो वापस से गिरेगी, नहीं, अगर इसके ऊपर मार्केट निकलती है प्राइस एक्शन बनाते फ्यूचर में कभी भी, तो फिर ये काम नहीं करेगा। इस चीज़ को आप नोट कर लेना, ये कोई नहीं बताएगा दोस्तों ऐसी चीज़ें आपको, क्योंकि इंपॉर्टेंट चीज़ यही है, जो छोट जो असली ट्रेडर वही जो छोटी-छोटी चीज़ों को पकड़ता है, और मैं आपको यही पकड़ना पकड़ना सिखाने की कोशिश करता हूँ। अब दोस्तों कल क्या हो सकता है, हमने इस मूव को अच्छे से कैप्चर किया, कुछ लोगों ने तो यहीं पे यहाँ तक प्रॉफिट बुक किया, फिर हमने क्या किया, प्राइस एक्शन जब बना तो तब हमने और अच्छे से इसको कैप्चर किया और अच्छा खासा हम प्रॉफिट लेके गए। सौ डेढ़ सौ या एक सौ दस पॉइंट का हमको इसमें शायद प्रॉफिट हुआ था। मैं देखेंगे टेलीग्राम पे हम देख के बताएंगे। उससे पहले हम देख लेते हैं बैंकनिफ़्टी कल कैसे मोमेंटम कर सकती है। देखिए दोस्तों इस लेवल को मार्क कर लेना, जो मैंने दो लाइनें लगाई हैं उन अड़तीस हज़ार नौ सौ तीस पे और अड़तीस हज़ार छः सौ इकसठ पे ये जो दो लाइनें लगाई हैं, लमसम इसका एक दो पॉइंट ऊपर नीचे आप लगा सकते हो लाइनें। अब देखिए अगर bank Nifty फ्लैट ओपन होती है इस किसी रेंज में, एक चीज़ दोस्तों मैं आपको बता दूं, ये वाला जो एरिया है ना ये ट्रैप जोन होने वाला है।
ये वाला जो एरिया है ये बड़ा ट्रैप जोन है, तो इस जोन में सेफ ट्रेडर काम ना करे, मैं आप पहले ही आज आपको बता रहा हूँ। अगर इसके देखिए, अगर फ्लैट ओपन हुई bank Nifty, फ्लैट ओपन होने के बाद ये जो एक, एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, पहले दोस्तों ये क्या था, इंपॉर्टेंट सपोर्ट हुआ करता था, फिर ये रेसिस्टेंस का काम किया, फिर ये ऊपर निकला, तो अब ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट का काम करेगा। अगर इसके ऊपर फ्लैट ओपन होकर निकलती है तो कम क्वांटिटी के साथ ट्रेड करें। जैसे ही 38,950 के ऊपर मार्केट निकली और प्राइस एक्शन बनने दीजिए, जैसे आज बना है दोस्तों, ऐसा प्राइस एक्शन बनने दीजिए। अगर फटाक से निकलती है, प्राइस एक्शन बनता है, 50-60 पॉइंट का एसएल डालेंगे, वन इस टू टू आपका टारगेट होगा, आप कॉल साइड बैठ सकते हो। अगर दोस्तों यहाँ पे मार्केट ओपन होती है और यहाँ पे कहीं पे टाइम स्पेंड करके फिर इसको ब्रेकआउट देती है, फिर प्राइस एक्शन बनने का वेट नहीं करना है, फिर आप डायरेक्टली कॉल साइड जा सकते हो। अब दोस्तों आपको पुट साइड कब बैठना है, जब 38,650 के नीचे फ्लैट ओपन होके मार्केट निकले, एक प्राइस एक्शन बनाए, या फिर यहाँ पे टाइम स्पेंड करे, फिर प्राइस एक्शन की जरूरत नहीं, ब्रेक डाउन देती है, 50-60 पॉइंट का एसएल डालिए, यानी कि दिन का हाई आप एसएल डालिए और वन इंच टू आपका टारगेट हो जाएगा, आप पुट साइड बैठ सकते हो। लेकिन मैंने आपको दोस्तों पहले ही बता दिया, ये वाला जो एरिया है ये एक ट्रैप जोन रहने वाला है, ये एक ट्रैप जोन रहने वाला है, यहाँ से मार्केट कभी भी ऊपर नीचे हो सकती है, इस चीज़ को आप नोटिस कर लेना। इसलिए कम क्वांटिटी के साथ ट्रेड करें, क्योंकि नई एक्सपायरी दोस्तों शुरू हो रही है कल और प्रीमियम बहुत कम स्पीड से बढ़ेंगे मार्केट के अकॉर्डिंग, तो इस चीज़ का आप ध्यान रखना कल, ठीक है। अब दोस्तों मान लीजिए गैप अप ओपन हो गई bank Nifty, मान लीजिए हैवी गैप और उनतालीस हज़ार के ऊपर गैप अप ओपन हो जाती है, तो आपको वेट करना है दोस्तों। क्या करना है, वेट करना है। एक पंद्रह मिनट की कैंडल बनने दीजिए। अगर बुलिश पंद्रह मिनट की कैंडल इस टाइप की बनती है और फिर दूसरा यहाँ पे मार्केट या तो टाइम स्पेंड करे, अगर इसको ब्रेकआउट ऊपर की साइड दे रही है और यहाँ पे प्राइस एक्शन बन रहा है, तो जो सेफ ट्रेडिंग होगी दोस्तों वो होगी 39,500 से ऊपर ही आपको कॉल साइड की अच्छा मोमेंटम मिलेगा। लेकिन अगर हल्का फुल्का गैप डाउन गैप ओपन होता है, उनतालीस हज़ार के आसपास गैप ओपन होता है और यहाँ से मार्केट अगर दिन का हाई तोड़ती है, इस टाइप से प्राइस एक्शन बनाती है, चालीस पचास पॉइंट का एसएल डालिए और चालीस पचास पॉइंट का यानी कि कम टारगेट प्लान कीजिए। ये टारगेट आपका पहला हो सकता है, उनतालीस हज़ार चार सौ अस्सी या नब्बे का आपका पहला टारगेट हो सकता है। इसके ऊपर दोस्तों यहाँ पे फिर से मार्केट टाइम स्पेंड करेगी, उसका टाइम स्पेंड करने का मैं रीजन बता देता हूँ। देखिए अभी पूरा जोन टेस्ट नहीं हुआ है, पूरा जोन बोले तो ये वाला एरिया टेस्ट नहीं हुआ है अभी, तो हो सकता है इस रेंज में जाने के बाद मार्केट फिर से टाइम स्पेंड करे। मान लीजिए यहाँ पे गैप अप ओपन हुई, गैप अप ओपन होने के दिन का हाई तोड़ा, आपने क्या किया, कॉल साइड बैठ गए, तो यहाँ पे जाने के बाद मार्केट टाइम स्पेंड कर सकती है। उसके बाद अगर ब्रेकआउट देती है इस किसी रेंज को 39,600 के लेवल को अगर ब्रेकआउट देती है तो फिर एक बड़ा मोमेंटम मार्केट में आ सकता है, क्योंकि इस लेवल पर बहुत सारे जो कॉल राइटर्स होंगे उनका स्टॉप लॉस हिट होगा और एकदम से बड़ा मोमेंटम आ सकता है मार्केट में। उनतालीस हज़ार आठ सौ, उनतालीस हज़ार नौ सौ का लेवल आपको देखने को मिल सकता है। तो गैप अप वाली सिचुएशन में आप ऐसे हैंडल कर सकते हो मार्केट को। वेट जरूर करना है, गैप अप ओपन होती है या गैप डाउन ओपन होती है तो वेट जरूर करना है। अब मान लीजिए दोस्तों गैप डाउन ओपन इस किसी रेंज में गैप डाउन ओपन हो गई, ये वाला एरिया यहाँ पे मार्केट ने बहुत देर तक टाइम स्पेंड किया था। अगर इस रेंज में गैप डाउन ओपन होती है और बढ़िया बुलिश कैंडल बना के दिन का हाई ब्रेक करती है, प्राइस एक्शन बनाती है, पचास साठ पॉइंट का एसएल डालिए, वन टू आपका टारगेट हो जाएगा, आप कॉल साइड बैठ सकते हो। लेकिन दोस्तों एक चीज़ याद रखना, अगर इतना गैप डाउन ओपन होने के बाद हम थोड़ा सा सेलिंग के लिए प्लान करेंगे, ये सपोर्ट अगर ब्रेक होता है तो ठीक है। यहाँ पे अगर नेगेटिव कैंडल बनी, नेगेटिव कैंडल बनने के बाद अड़तीस हज़ार चार सौ के नीचे एक प्राइस एक्शन बनना शुरू हुआ या फिर अड़तीस हज़ार दो सौ और चार सौ के बीच में टाइम स्पेंड करके ब्रेक डाउन दिया तो एक अच्छा मोमेंटम आपको पुट साइड देखने को मिल सकता है। पचास साठ पॉइंट का एसएल डालेंगे, वन टू आपका टारगेट हो जाएगा और आप पुट साइड बैठ सकते हो। लेकिन अगर गैप डाउन ओपन होने के बाद इस किसी रेंज में बुलिश कैंडल बना के दिन का हाई क्रॉस होता है तो पीसीआर डाटा देख लेना, बहुत सारी चीज़ें आप टेलीग्राम पे मुझे फॉलो कर सकते हो उसके लिए, तो उसके अकॉर्डिंग हम फिर प्लान करेंगे। लेकिन कल दोस्तों बड़े टारगेट प्लान मत करना कल भी मार्केट, क्योंकि देखिए मार्केट पिछले दो तीन दिन से बड़ा बढ़िया मोमेंटम दे रही है। यहाँ पे बढ़िया मोमेंटम दिया, यहाँ पे एक बढ़िया मोमेंटम दिया, फिर यहाँ पे बढ़िया मोमेंटम दिया, आज फिर दोनों साइड मोमेंटम दिया है। तो जब मार्केट इतने मोमेंटम दे देती है तो एक पोज कैंडल बनना स्वाभाविक होता है, एक पोज ले सकती है मार्केट, यानी कि यहाँ पे ओपन हुई और इस किसी रेंज में जो मैं ट्रैप जोन बोल रहा हूँ इसके अंदर ही सारा दिन साइडवेज रोक रह के और घूमती रहती है और उसके बाद जिस साइड की क्लोजिंग होगी उसी साइड हम प्लान करेंगे। तो कल थोड़े से कम टारगेट आप प्लान करना bank Nifty में। चलिए दोस्तों Nifty देख लेते हैं, Nifty में क्या सीन है। Nifty के भी दोस्तों ये आप दोनों जो मैंने मार्क किए हैं इन लाइनों को मार्क कर सकते हो, सत्रह छः सौ बीस के आसपास है, सत्रह चार सौ पचास के आसपास, ठीक है। इस इनकी इंपॉर्टेंस मैं अभी आपको बताने वाला हूं। लेकिन जो ये Nifty में और bank Nifty में दोस्तों ये हुआ है ना, ये मैं आपको टेलीग्राम पे दिखा देता हूँ। देखिए मार्केट खुलने से पहले मैंने आपको जो आज का व्यू था वो क्या था, मार्केट आज बड़ा गैप ओपन हो सकती है, इंतजार जरूर करें। आज मार्केट ओपन होकर ऊपर भी निकल सकती है, जो कि निकली थी bank Nifty में, आपने देखा होगा हमने अच्छा प्रॉफिट भी लिया है एक call side paper trading application के पेपर ट्रेड करके अच्छी प्रैक्टिस भी हुई है हमारी। लेकिन प्रॉफिट बुकिंग आने के भी हाई चांस है। आज अगर मार्केट ज़्यादा पॉजिटिव दिखाई दे दिन में तो थोड़ा संभल कर रहना, आज दिन में किसी भी समय एकदम से प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है, इस वजह से मार्केट डाउन साइड आ सकती है या फिर टोटली साइडवेज रह सकती है। और इसका नुकसान ये है कि समय के साथ प्रीमियम खत्म हो जाएगा, क्योंकि आज एक्सपायरी है, इसलिए कम मात्रा में ट्रेड करें। हम पॉजिटिव जरूर हैं लेकिन डर का माहौल रह सकता है। बाकी दिन का डेटा मैंने आपको देखकर बताया। अब देखिए भाई इस व्यू को दोस्तों आप मार्केट के साथ मिलाकर देख लीजिए, एक एक लाइन को 90% आपको सेम टू सेम मिलेगा। <coughs> ये व्यू मैं हर रोज देता हूं मार्केट में, मार्केट खुलने से पहले। ये चैनल दोस्तों आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट है, मेरा कोई पेड चैनल नहीं है, मेरा कोई प्राइम ग्रुप नहीं है, सब कुछ सौ परसेंट फ्री है ये, ये जो चैनल आपको दिख रहा है, ठीक है। फिर हमने देखिए ये स्टडी ली थी, उनतालीस हज़ार तीन सौ की ली थी भाई, एक सौ बीस चालीस के आसपास ली थी। और इसका मैं अगर आपको फिर देखिए, मैं बीच बीच में आपको क्या दिखाता रहता हूँ कि ये पीसीआर डाटा अभी पॉजिटिव हो गया है, उसके नीचे मैं अपना व्यू देता हूँ कि अब क्या हो सकता है मार्केट में। अब देखिए, फिर देखिए 120 से 180, 120 से 199, 200, और ये कहाँ तक हाई गई थी, 215 तक शायद इसने हाई लगाया था, ठीक है, 215 का इसने हाई लगाया था, 210 तक हमने हिट करवा रखा है, तो हमको आराम से 90 या 100 पॉइंट आराम से मिले इसमें। कॉल साइड, पुट साइड हमने कैप्चर किया है भाई, देखिए ये कैप्चर किया हमने, पुट साइड जो गिरा था ना, ये स्टूडेंट ग्रुप में किया है, जो स्टूडेंट कोर्स कर रहे हैं दोस्तों उनका हमारा एक उसमें कोर्स करने वाले स्टूडेंट का ना एक पर्सनल सा ग्रुप है, वहाँ पर मैं जो पर्सनल स्टडी एक आधी एक आधी ज़्यादा डाल देता हूँ, कोई पेड ग्रुप नहीं है ये। इस धोखे में मत रहना कि ये कोई पेड ग्रुप है, नहीं, ये केवल स्टूडेंट के लिए, जो स्टूडेंट कोर्स कर रहे हैं, जो क्लास में पढ़ाया जाता है उसकी प्रैक्टिस करने के लिए ये ग्रुप बनाया गया है। कोई कॉल टिप्स मैं नहीं देता हूँ, ना ही कोई कॉल टिप्स का ये ग्रुप है। टोटली स्टडी पर्पज़ के लिए मैं अपनी पर्सनल स्टडी एक आध वहाँ पे पोस्ट कर देता हूँ, क्योंकि दोस्तों वो स्टूडेंट कोर्स करें जो क्लास में डिस्कस होता है वो हम वहाँ पे पोस्ट करते हैं। अब उन चीज़ों को दोस्तों मैं फ्री वाले ग्रुप में, यानी कि फ्री वाला, फ्री तो सारे ही हैं, यानी कि वो केवल स्टूडेंट के लिए, बस इतना फ़र्क है। इस ग्रुप में, पब्लिक वाले ग्रुप में मैं उसको इसलिए पोस्ट नहीं करता क्योंकि दोस्तों उसमें हाई रिस्क रहता है, वो क्लास की स्टडी होती है, आपको समझ में नहीं आएगी हमने किस स्ट्रेटजी को मिलाकर बनाई है। इसलिए मैं इस ग्रुप में वही चीज़ें डालता हूँ जो मैं सभी को सिखाने की वीडियो में कोशिश करता हूँ। इसलिए मैं इसमें ज़्यादा स्टडी नहीं रहा क्योंकि बहुत सारे लोग फॉलो कर रहे हैं दोस्तों, और मानता कोई है नहीं, और लॉस होने के ऊपर बात जिम्मेवारी मेरे ऊपर थोप देंगे, चाहे 10 दिन में एक बार लॉस हो, उसका उसके बारे में मैंने आपसे कल डिस्कस किया था। लेकिन फ्री ऑफ कॉस्ट बहुत सारी चीज़ें मैं आपको सिखाता रहता हूँ, जैसे अंबुजा सीमेंट का मैंने लॉजिक बताया, और अंबुजा सीमेंट में भाई हमको 10-15 मिनट में ही टारगेट मिल गया। 1800 शेयर का लोट है और डेढ़ रुपये के आसपास एक रुपये बीस तीस पैसे चढ़ गया, ठीक है, क्योंकि एकदम से मार्केट में गिरावट आई थी ना, उस गिरावट को Nifty को और जीरो हीरो कॉल को और अंबुजा सीमेंट को एक साथ हमने कैप्चर किया था। तो आप मुझे टेलीग्राम पे फॉलो कर सकते हो, ये व्यूज़ आपको हर साइड हर रोज़ मिलेंगे। और ये चीज़ देखिए दोस्तों मैंने लिखी है, लोगों की टिप्स के साथ मत जाइए, सीखने की कोशिश कीजिए। टिप्स लेने से प्रॉफिट बनता तो हर कोई करोड़पति होता, वो लोग पेड ग्रुप बेचकर अपना ट्रेडिंग से हुआ लॉस रिकवर करते हैं। ना कोई लॉजिक ना कोई एनालिसिस, जिस साइड की कैंडल दूसरी को नीचे काट देती है तो पुट साइड दे देंगे और ऊपर काट दे तो कॉल साइड दे देते हैं। दोस्तों ऐसे बिना लॉजिक के काम करोगे ना, ठीक है, तो दिक्कत हो जाएगी। लॉजिक के साथ काम करो, स्टॉप लॉस हिट होगा, कोई दिक्कत नहीं, दुख नहीं होगा, क्योंकि आपने तुक्का नहीं मारा है, आपने लॉजिक के साथ किया है। और आप लॉजिक के साथ काम करोगे तो 100 में से केवल 10-15 या 20 स्टॉप लॉस लगेंगे, 80 आपकी प्रॉफिटेबल ट्रेड जाएंगी और आपकी स्किल देखो कितनी बढ़ सकती है। और ये बात दोस्तों मैंने क्यों लिखी थी, ये बात मैंने इसलिए लिखी थी, चलो मैं आपको दिखा भी देता हूँ, सीखने वाली चीज़ है। देखिए हम यहाँ पर कॉल साइड बैठे थे, इसके ऊपर जब ब्रेकआउट हुआ प्राइस एक्शन बना, लेकिन मार्केट ने एक ट्रैप करने के लिए कैंडल बना दी, लेकिन डाटा पॉजिटिव।
डाटा पॉजिटिव मैंने अपडेट किया आपको कि भाई डाटा पॉजिटिव है, इस कैंडल के भरोसे मत जाना। लेकिन बहुत सारे लोगों ने क्या किया, टेलीग्राम पे बहुत सारे चैनल ने क्या किया, जैसे ही इस लो को ब्रेक किया, पुट पुट ले लो, पुट ले लो, पुट ले लो, और सबको ऐसा ट्रैप किया है कि बस पूछो मत भाई। देख सकते हो आप कितना बड़ा मोमेंटम आया, कैसे ट्रैप किया, यानी कि उनतालीस हज़ार दो सौ से सीधा उनतालीस हज़ार चार सौ इकहत्तर तक मार्केट चली गई। कैसा ट्रैप होगा दोस्तों। इसलिए ऐसे लोगों के चक्करों में मत रहो भाई। वो खाली क्या करते हैं, एक पंद्रह मिनट की कैंडल को मार्क करेंगे, दूसरी कैंडल जैसे ही ऊपर निकली कॉल दे देंगे, नीचे निकली पुट दे देंगे। भाई कैसे काम चलेगा ऐसे? ऐसे थोड़ी मार्केट में पैसे कमाए जाते हैं, ऐसे तो हर कोई पैसे कमा लेगा। तो इन लोगों के चक्करों में मत पड़ना भाई। पेड वेड ग्रुप किसी का मत ज्वाइन कीजिए, लॉस के अलावा कुछ नहीं होने वाला है। अगर किसी को वहम है तो भाई ज्वाइन करके देख लीजिए, किसी न किसी को अपने आप पता लग जाएगा। और बहुत सारे लोग ऐसे वीडियो देख रहे होंगे यहाँ पे कि वो ज्वाइन भी कर रखे हैं लेकिन उनको लॉस के अलावा कुछ दिखाई नहीं दे रहा, फंसे पड़े हैं बेचारे। पुट साइड दोस्तों कब बैठना है आपको? पुट साइड ऐसे बैठना है, मार्केट ने टाइम स्पेंड किया, टाइम स्पेंड करने के बाद ऐसे इनसाइड कैंडल बनाई। अब यहाँ पे क्या हुआ, टाइम स्पेंड तो किया, एक कैंडल रेड बनी, लेकिन दूसरी कैंडल जब तक इसके नीचे इनसाइड कैंडल बन के प्राइस एक्शन ना बन जाए या फिर इनसाइड कैंडल ना ब्रेक कर दे, कैसे आप पुट साइड जा सकते हो। यहाँ देखिए टाइम स्पेंड किया, ब्रेक डाउन हुआ, एक इनसाइड कैंडल बनी और दूसरी इसके नीचे गई। और असली व्यू तो भाई जब इसके नीचे आती है तब आपको देखने को मिला होगा, एक फास्ट मूवमेंट देखने को मिला होगा। तो ऐसे काम किया करो भाई, सीखा करो थोड़ा सा। ऐसे नहीं है कि ये वीडियो दोस्तों मैं जो Nifty बैंकनिफ़्टी की सीरीज लेके आया हूँ, ये खाली एनालिसिस नहीं करता हूँ, आपको ऐसे पॉइंट सिखाता हूँ जिनका उपयोग करके आप खुद के दम पर आने वाले समय में Nifty बैंकनिफ़्टी की प्रेडिक्शन कर सकते हो नेक्स्ट डे की। तो वीडियो को ध्यान से देखा करो। और अभी तक आपने दोस्तों मुझे टेलीग्राम पे फॉलो नहीं किया है, वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, नहीं तो कमेंट कर रखा है मैंने, कमेंट में पिन कर दूंगा इसके वीडियो के। टेलीग्राम पे जाके उस लिंक पे ओके करके ओरिजिनल चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। फ्रॉड चैनल दोस्तों इस नाम से, इस लोगों से, इस नाम से आपको पंद्रह से बीस मिल जाएंगे। उनके सब्सक्राइबर भी अड़सठ हज़ार से ज़्यादा हैं, लेकिन उनकी पोस्ट पर व्यूज नहीं मिलेंगे। अपनी पोस्ट पर देखो उनतीस हज़ार, तीस हज़ार ऐसे व्यूज मिलेंगे आपको, ठीक है। तो उस चैनल को ये चीज़ देख के आप ज्वाइन करना, देखिए अच्छे खासे व्यू मिलेंगे, चौंतीस हज़ार, बत्तीस हज़ार, चौंतीस हज़ार आठ सौ। जिस उनके बोट सब्सक्राइबर हैं उनकी पोस्ट पे इतने व्यू नहीं मिलेंगे, वो पेड ग्रुप के उनके पता नहीं कितने मैसेज मिलेंगे। मेरे नाम मेरे लोगों से लोग पैसे लूट रहे हैं भाई, किसी को मत देना। मैं किसी से एक पैसा नहीं मांगता हूँ, ना ही मैं किसी से पैसा लेता हूँ। फ्री ऑफ कॉस्ट है ये जो भी मैं आपके लिए पब्लिक ग्रुप बनाया, फ्री ऑफ कॉस्ट है। केवल कोर्स का पैसा है भाई, वो भी इसलिए क्योंकि मेरा एफर्ट लगता है, हर रोज़ मैं आपके लिए प्रैक्टिस करता हूँ और आपको भी सिखाता हूँ। दो तीन दो घंटे की क्लास होती, बोलता रहता हूँ। और मैंने डिज़ाइन किया कोर्स, मेरी रोजी रोटी है भाई, वो आप समझ सकते हो, लेकिन बहुत कम प्राइस में। और उसके लिए है जिसको नॉलेज ही नहीं है शेयर मार्केट की और एडवांस में जाना चाहता है बिल्कुल, ठीक है, या फिर जिसको हल्की फुल्की नॉलेज है लेकिन उसको एफ I D H की स्ट्रेटजी का नहीं पता है, इंस्टीट्यूशनल जो होते हैं बड़े बड़े उनके साथ काम करने, मतलब उनके एंट्री एग्जिट का के साथ उनके करनी है तो वही कोर्स करें। बाकी आपका अगर चल रहा है ठीक तो कोई ज़रूरत नहीं कोर्स करने की, ठीक है। वीडियो देखिए, मस्त रहिए, पैसा बनेगा, ठीक है, बस सीखिए, टिप्स के भरोसे मत रहिए। चलिए दोस्तों Nifty का देख लेते हैं अब, Nifty का क्या सीन है। Nifty का भी सिंपल एनालिसिस रहने वाला दोस्तों। एक चीज़ याद रखना, जब तक इस जोन के अंदर मार्केट है, जब तक इस जोन के अंदर मार्केट है, हमको काम नहीं करना है, सीधी सी बात है। मान लीजिए फ्लैट ओपन हुई Nifty, फ्लैट ओपन होने के बाद 17,620 से ऊपर निकलती है, प्राइस एक्शन बनता है, फिर से ऊपर निकलती है इस किसी रेंज को टच करके, तो दोस्तों 20-30 पॉइंट का एसएल डालिए, केवल 60 पॉइंट का ही टारगेट रखना, क्योंकि ऊपर ये रेसिस्टेंस है, ये फिर अड़ सकता है मार्केट में। यहाँ पर मार्केट टाइम स्पेंड करती है और इसको भी ब्रेकआउट देती है, तो फिर अगला टारगेट आपका 17,800 हो जाएगा, आप क्वांटिटी ऐड कर सकते हो। लेकिन Nifty में स्पेस ज़्यादा नहीं है कॉल साइड अभी, क्योंकि दो रेसिस्टेंस हैं हर 50 पॉइंट के बाद, हर 100 पॉइंट के बाद, तो इस चीज़ का आप ध्यान रखना। कॉल साइड आपको कंफर्मेशन के प्राइस एक्शन के बाद ही, जब इसके ऊपर बने प्राइस एक्शन ऐसे जब बनता है या फिर डायरेक्टली टाइम स्पेंड करके Nifty इसको ब्रेकआउट देती है, तो आप छोटे से टारगेट के लिए कॉल साइड प्लान कर सकते हो। और अगर मान लीजिए गैप ओपन हो गई Nifty 17,700 के आसपास ओपन होती है, बुलिश कैंडल बनती है और फिर दिन का हाई क्रॉस होता है और 17,700 के ऊपर प्राइस एक्शन बनता है, तो 17,800 के लेवल आपको आराम से देखने को मिल सकते हैं। आप कॉल साइड बैठिए, 20-30 पॉइंट का एसएल डालिए, वन टू आपका टारगेट हो जाएगा। 80-90 पॉइंट के लिए आप कॉल साइड बैठ सकते हो। 17,800 तक पहला टारगेट आपका 17,800 रहेगा गैप अप ओपन होने के बाद, ठीक है। अब मान लीजिए दोस्तों गैप अप ओपन ज़्यादा हैवी गैप अप ओपन होती है और नेगेटिव कैंडल बनती है, दिन का लो क्रॉस करती है और नीचे की साइड प्राइस एक्शन बनता है ऐसी इनसाइड कैंडल बना के, तो 20-30 पॉइंट का एसएल डाल के दिन का हाई एसएल डालिए, 50-60 पॉइंट का 70 पॉइंट का आपका पुट साइड टारगेट हो जाएगा अगर ज़्यादा गैप अप ओपन हो गए, नीचे की साइड प्राइस एक्शन बनता है तो। अब दोस्तों फ्लैट ओपन होती है, फ्लैट ओपन हो, होने के बाद 17,450 के लेवल को नीचे की साइड काटा, प्राइस एक्शन बन के दोबारा काटा, ठीक है, तो ही आपको पुट साइड जाना है। 20-30 पॉइंट का एसएल डालिए, 80-90 पॉइंट के लिए आप पुट साइड प्लान कर सकते हो। पहला टारगेट आपका 17,300 हो जाएगा, ठीक है, और यहीं तक प्लान करना भाई। उसके बाद प्राइस एक्शन अगर नीचे बनता है तो आप बड़े क्वांटिटी ऐड कर सकते हो, लेकिन मैं नहीं चाहता कि आप कल ज़्यादा रिस्क लो, क्योंकि नेक्स्ट स्विंग 17,200 का है, एक है 17,278 यानी कि 300 का है, 17,300 का और 17,200 या 180 का है, ठीक है। तो यहाँ तक आप लेवल प्लान कर सकते हो, लेकिन इस किसी रेंज से दोस्तों कभी भी रिकवरी कर सकती है मार्केट, कभी भी नीचे से रिकवरी मार सकती है, इस चीज़ का आप ध्यान रखना, क्योंकि यहाँ पे दोस्तों बहुत देर तक मार्केट ने देखिए टाइम स्पेंड किया है। ये जो एरिया है 17,400 से 17,300 के बीच का, कम क्वांटिटी के साथ मैं इसलिए बोल रहा हूँ काम करने के लिए, क्योंकि यहाँ से कभी भी रिकवरी आ सकती है। लास्ट टाइम बाइंग हैपनिंग यहीं से हुई थी। अगर दिन के टाइम फ्रेम में आप चार्ट लगा के देखोगे तो आपको देखने में आसानी होगी कि अस, असली सा बाइंग जोन कौन सा है, ठीक है। मान लीजिए गैप डाउन ओपन हो गई भाई, सीधी इस किसी रेंज के आसपास ओपन हो गई, सत्रह चार सौ के आसपास। तो जैसे ही सत्रह चार सौ के नीचे निकलती है, प्राइस सेक्शन बनता है या फिर टाइम स्पेंड करके दिन का लो ब्रेक करती है, पचास साठ बीस तीस पॉइंट का एसएल डालेंगे, वहीं से आपका टारगेट पुट साइड हो जाएगा, ठीक है। लेकिन ज़्यादा बड़ा गैप डाउन इस किसी रेंज में गैप डाउन हुआ, एक बुलिश कैंडल बनी, दिन का हाई ब्रेक हुआ, प्राइस एक्शन बना या फिर टाइम स्पेंड करके ऊपर की साइड ब्रेकआउट दिया, दिन का हाई बीस तीस पॉइंट का एसएल डालिए, वन इस टू आपका टारगेट हो जाएगा। ज़्यादा बड़ा टारगेट फिर प्लान मत करना, पहला टारगेट आपका ये सत्रह पाँच सौ पचास तक का रहने वाला है। कॉल साइड अगर आप जाओगे तो गैप डाउन ओपन होने के बाद। तो ऐसे दोस्तों Nifty बैंकनिफ़्टी को आप कल के लिए मार्किंग कर सकते हो, प्लान कर सकते हो। सिंपल सा एनालिसिस था, आप आशा करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। अगर अच्छा लगा तो दोस्तों लाइक करके ज़रूर बताना और कमेंट करके एक प्यारा सा कमेंट करके ज़रूर जाना। और अपना कीमती समय निकाल कर वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अभी तक आपने मुझे टेलीग्राम पर ज्वाइन नहीं किया तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, नहीं तो कमेंट में पिन कर दूंगा मैं। और वीडियो के नीचे जो लाल में सब्सक्राइब बटन है उस पर ओके करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आप नए हो तो। और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना ताकि ज़रूरतमंद लोगों तक ये वीडियो आसानी से पहुंच जाए। तो दोस्तों मिलते हैं कल एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, अपना ख्याल रखें, खुश रहें, जय हिंद।